तो तुम सब लोगों तो पता ही है कि One Punch Man के जो revised chapters आए हैं वो कितने तकड़े हैं एक के बाद एक दमाका की जा रहे हैं और इनी chapters पर जब मैंने वीडियो बनाई थी तो उसमे मैंने बोला था कि Empty World और Cosmic Garo को compare करेंगे अगर उस वीडियो पर target complete हो जाता है क्योंकि अगर तुमने वो वीडियो देखे तो तुम्हें पता होगा कि Empty World और Cosmic Garo की जो powers है यानि उसकी Cosmic Radiations जो है उसको absorb कर लिया था तो तुम सब के मन्या सवाल तो जरूर आ रहा होगा कि आखरें नोनों मैंसे strong है कौन और यही जानने वालें आज इस वीडियो में तो इस वीडियो में दौनों तरफ से बोलूँगा यानि दौनों तरफ से points रखाऊँगा कि Cosmic Garo क्यों ज्यादा strong हो सकता है या फिर Empty World क्यों ज्यादा strong हो सकता है इसके बाद तुम खुद decide कर लेना कि कौन ज्यादा strong है पट still at the end में अपना भी opinion रखूँगा कि मुझे कौन ज्यादा strong लगता है So starting होती है Freak Store से जो कि तुम्हारे बाई का store है और T-shirts और टी-शर्स ओल्रेडी लिस्ट हो चुकी है उस store पर In fact first drop खतम भी होने वाला है और क्योंकि यह सब तुम्हारे वे से उपाया है तो I made a special coupon जिसका यूज करके तुम 20% off पा सकते हो किसी भी तरीके के order पहें So check it out link in description बाकी वीडियो पे वापस आये तो सबसे पहले कास में गारों क्यों ज्यादा powerful हो सकता है जिसके पीचे कई सारी reasons है उन में से पहला है There is always a loss during energy transfer अब तुमने या 10th, 11th, 12th पढ़ी है तो तुम्हें पता ही हुआ किसी भी तरीके के energy transfer में कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत energy तो lose होती है environment में तो अगर हम मान के चले हैं कि बिना God की power के empty world और Garo same level पे आते हैं in terms of power और क्योंकि loss of energy होने की वैसे empty world सारी की सारी energy absorb नहीं कर पाया होगा Garo की, Cosmic Garo की तो तो यह साफ साफ proof होता है कि empty world कम powerful है Cosmic Garo के comparison में अब यह तो चोटा से reason था लेकिन last reason जो है न वो तुम्हें सोचने पर मजबूर कर देगा कि हाँ, शायद Cosmic Garo ज्यादा powerful है खेर, second reason पर आया तो निंजा लीडर ने सिर्फ Cosmic radiation absorb की ती Garo की उसकी powers, उसकी tactic absorb नहीं की थी तो इसलिए हम इस बात पर 100% surety के साथ बोल सकते हैं कि Cosmic Garo की तरह निंजा लीडर कॉपी नहीं कर सकता किसी भी बंदे की जैसे कि Cosmic Garo ने blast और सैटामा की कॉपी की थी वैसे निंजा लीडर नहीं कर सकता और तुम खुदी बताओ, Cosmic Garo तुम्हें किस reason की वैसे ज्यादा strong लगाता obviously, वो सैटामा की कॉपी कर पा रहा था उसकी techniques उसके punches तक कॉपी कर पा रहा था serious punches भी तो कॉपी किये था उसने और अगर वो ऐसा नहीं कर पाता तो I don't think वो सैटामा के case में थोड़ी भी देट टिक पाता और अगर हम इसी reason को लेकर एक scenario create करें कि Garo जिसने की सैटामा की कॉपी कर रखी है जैसे जैसे सैटामा strong हो रहा था वैसे ही Garo भी strong बनता जा रहा है versus empty word या नहीं ninja leader जिसके की बारे में हमें ज्यादा पता नहीं है उसकी skills उसकी techniques की बारे में ज्यादा पता नहीं है लेकिन still सैटामा की powers के आगे कोई टिक सकता है क्या जिस वैसे इस case में Garo 100% जीत था और अगर तुम्हें ये scenario भी ठीक नहीं लग रहा तो तुम खुदी सोचो simple cast में Garo जो starting में था बिना सैटामा की copy किये वो अगर ninja leader से fight करने जाता है और उसकी technique सी copy करके उसी पे पेल देता है in fact उसकी technique को combine कर पाता है अपनी technique के साथ जैसा कि उसने blast के साथ किया था तो क्या tick पाएगा या ninja leader फिल्कुल भी नहीं मुझे तो फिल्कुल नहीं लगता और उपर से empty word यानी ninja leader भाग भी तो नहीं सकता किसी भी तरीके के dimensional portal का use करके क्योंकि ऐसा करके blast ने गारो को trap करने की कोशिश तो की थी लेकिन वो नाकामयाव रात है क्योंकि गारो ने ये चीज़ भी सीख ली थी blast से तो exactly same गारो ninja leader के साथ भी कर सकता है बात तो सही है So that's why I think गारो's technique is superior इसके अगले यानी तीसे reason की बात करें तो वैसे तो हमको empty void की powers अभी तक पता नहीं है लेकिन still पिछले दो तीन redrone chapters में इतना तो show कर दिया गया है कि empty void की जो powers है वो काफी हत्तक similar है blast के यानी interdimensional powers है उसकी और क्योंकि हमने गारो और blast की fight देख रगी है और उसमें गारो भारी पढ़ रहा था blast पे तो इससे सीधा सीधा अंदाजा लगाया जा सकता है कि गारो अगर blast पे भारी पढ़ा आया तो empty void पे भारी पढ़ेगा क्योंकि भई अगर कॉस्में गारो से fight करनी है तो सामने वाले बंदे को गारो से भी ज्यादा तेजी से grow होना पढ़ेगा उसे हराने के लिए जैसा कि सेटामा ने किया था नहीं तो गारो at the end of the day किसी से भी जीती जाएगा फर चाहे वो कितना भी strong क्यों ना हो और इसके बात अगले reason की बात करें है तो blast की थुरू ही हमें पता चला था कि God की सिर्फ एक पावर नहीं है कई तरीकी की पावर से जिन मेंसे कुछ cosmic गारो ने यूज़ की थी और अब empty void यूज़ कर रहा है यानि chapter 197 में जब सारे लोग empty void का attack देखते हैं चोकि dimensional slash था यतना खतरनाक था तो उसको blast बताता है कि one of the God's power है चोकि distance, energy और size को completely ignore करता है क्योंकि ये दूसरे dimension की power है specifically बोलू तो higher dimension की power है और क्योंकि गारो ने सिर्फ थोड़ी सी ही power ली थी God की cosmic गारो में बदलने के लिए तो इससे ये अंदाजा लगा जा सकता है कि God की जितनी powers होंगी तुम में यानि जितनी power transfer हो पाएगी उतनी तरीके की techniques तुम यूज कर पाऊए और क्योंकि मैंने अपने पहले reason में बताया था कि क्यों empty void ज्यादा energy absorb नहीं कर पाया होगा गारो के अंदर से यानि कुछ ना कुछ तो energy transfer में loss हुआ होगा तो इससे ऐसा भी अंदाजा लगा जा सकता है कि कास्में गारो के पास जो technique थी वो superior थी empty void की techniques के comparison में क्योंकि गारो गारो की power absorb करने के बाद कास्में गारो में convert होने के बाद किसी भी तरीके की energy को समझ सकता था कैसे work करती है यह समझ सकता था और उसको use कैसे करना है किन किन तरीकें से use करा जा सकता है यह भी सारी चीज़ें वो कर सकता था और इसी reason की वैसे तो वो copy कर पा रहा था blast की, Satama की so we can say that कि गारो infinite तरीके की techniques use कर सकता है क्योंकि energy का भी use infinitely तरीकों से हो सकता है और अगर infinite भी ना हो तो empty void से ज्यादे ही techniques होंगी गारो के पास और इसके बाद आता है last reason यानि fifth reason जो की सबसे बड़ा concrete proof है कि कास में गारो ज्यादा strong है empty void से क्योंकि आर blast ने खुद बोला था chapter 196 में कि originally वो और empty void की जो abilities हैं जो powers हैं वो बरावर level की हैं लेकिन क्योंकि empty void को god की powers में लगी थी तो उसको बहुत बड़ा advantage था उनकी fight में लेकिन still वो manage कर पाया empty void को बहुत serious injury देने में जिससे की literally empty void को 15 साल लग गए recover होने में वो भी तब जब वो god की powers यूज़ कर रहा था और उपर से empty void जब इतना खतरनाक attack यानि dimensional slash का use करता है तो starting में तो blast shock होता है यानि 15 साल पहले जब blast की fight होई थी उससे लेकिन still इतनी खतरनाक ability को देखने के बावजूद जब blast cost में गारों को देखता है उसकी powers को देखता है कितना ज्यादा shock होता है यह मुझे शायद बताने की जोत नहीं यह तुम सब लोगों ने देखा है और यही नहीं blast जब empty world के dimensional slash को देखता है वो यह भी बोलता है कि लगता है वो fully recover हो चुका है यानि 15 साल पहले जितना ज़्यादा वो strong था उसी level पहुंच चुका है जिस पर सेटान उससे पूछता है कि क्या तुम सही में जीत भी पावगे old dude तो इस पर blast यह बोलता है well I will figure it out क्योंकि मैं भी कोई हाथ पर हाथ दरे बैटा नहीं था यानि blast इतने सालों से training कर रहा था लेकिन अभी जो कॉस्मिक गारों से fight होई थी blast की उसके आगे blast की कोई training काम नहीं आई बट still अभी भी वो काफी ज़्यादा confident है कि वो Empty Void को हराई देगा जिस वैसे तुम blast को और Empty Void को almost equal मान सकते हो Empty Void ज्यादा strong हो सकता है थोड़ा बहुत God की powers की वैसे लेकिन कॉस्मिक गारों and blast में कितना बड़ा difference था हम सब ने देखा था यही कुछ reasons थे जो की proof करते हैं कि क्यों कॉस्मिक गारों ज्यादा strong है Empty Void से and इसके बात जाके अब अगर बात करें reasons that says Empty Void is stronger than कॉस्मिक गारों तो उनमें सबसे पहला आता है that he is expert at using God's power क्योंकि तुम खोदी बता तुमने सपने में भी सोचा था कि ऐसे God's की power release होती है तो उसको absorb भी करा जा सकता है लेकिन निंजा लीडर को देखो यानि Empty Void को बंदा ना सिर्फ blast से हानने के वाद अपनी powers खोच चुकाता है इतनी बुरी injuries पे बल्कि ऐसी हालत में भी वो कॉस्मिक गारों की सारी powers को absorb भी कर लेता लाइक उसी की powers थी और उसने वापिस ले ली या फिर ऐसा भी हो सकता है कि Empty Void की वोनदी पावर ही यह हो कि वो दूसरी की powers को इस तरीके से absorb कर सकता है क्योंकि तुम खुदी सोचो इस बंदे का नाम क्या है Empty Void यानि बिल्कुल खाली शून्य और इसी खालीपन को बनने के लिए तो वो दूसरी की powers आपजब करेगा और क्योंकि किसी Void में तुम कृतिना भी कुछ भी डालो वो कभी नी भढ़ती वैसे ही शायद Empty Void भी कितनी भी strength gain क्यों ना कर ले कितनी भी powers आपजब क्यों ना कर ले में देखा है कई सारे ninjas को देखा है कि उनके पास कोई एक trick या technique नहीं होती कई सारी tricks होती है और हो सकता है उन्ही में से एक trick को God की जो powers है किसी भी बनने पर उसे चीन लेना और शायद इसी वैसे तो Empty Void अपने साथ cube लेके गुमता है सारी जगों पर अगर कॉस में गारो से fight होती है Empty Void की तो अगर उसकी powers वो चुरा लेगा और अगर powers ले ली तो कॉस में गारो से कॉस में घट जाएगा और अकेला गारो कुछ भी नहीं कर पाएगा और अगर तुम्हें ये points strong लग रहे हैं तो last follow point सुनके तो तुम 100% convince हो जाओगे कि Empty Void ज्यादा strong है खर उससे पहला third reason की बात करें तो blast ने 197 chapter में ही कहा था कि Empty Void जो है वो जब से गारो की power उसने ली है तो तब से ही preparation कर रहा है किसी random dimension में चुपका और अब क्योंकि वो dimensional slash use कर चुका है तो इसका मतलब यह है कि अब वो ready है अब preparation exactly हमें पता तो नहीं है लेकिन अंदाजा लगा जा सकता है कि या तो वो God से और ज्यादा power की request कर रहा होगा और अगर ऐसा होता है तो cosmic guru को वो obviously हरा ही देगा या फिर हो सकता है उसने जो गारों से powers ली है यानि cosmic radiation जो absorb करी है उसके तुरू से जो नई powers मिली है तो उनको use करना सीख रहा होगा और अपनी खुद की powers के साथ वो कैसे combine करें यह सीख रहा होगा या फिर तीसरा and only reason यह हो सकता है कि वो blast को हराने का तरीका कोई trick या फिर technique सीख रहा होगा क्योंकि आप पिछली बार भी god की powers थी ही empty void के साथ लेकिन still वो blast से आ रहा गया तो अगर इन तीनों में से कोई भी तरीके की preparation होती है तो first और second case में तो 101% empty void ही जीतेगा लेकिन अगर third case सही proof होता है तो शायद वो जीत जाए खेर जो भी है इसका फोर्थ reason की बात करें है तो empty void के पास इस point of time पे 2x power है जो की god की है यनि एक तो पहली उसके पास जो थी पहला है और दूसरी जो उसने गारों से absorb की है अब तुम्हारे mind में यार आ हुआ किया उसकी पहली वाली powers थो चली गई थी रही फिर 2x power कैसे होई यह confirm नहीं है कि उसकी पहली वाली powers चली गई थी पस blast ने इतना बोला है कि उसने serious injury दी थी यह कहीं पर भी नहीं बोला कि उसकी पहली वाली powers यो थी पह चली गई थी So that's why इसके बहुत ज्यादा chances है कि Empty World के पास इस on track time पे 2x power है God की जिस वैसे obviously वो cosmic गारों से काफी ज्यादा आगे निकल जाता क्योंकि मैंने पहली बताया जितनी ज्यादा God की power होंगी उतनी ही तरीके की techniques किसी भी बंदे में आती है जिसके बाद आता है 5th और सबसे strong region जो की हमें conversation में मिलता है Sitch और Blast जो हमें show करी आती है chapter 195 के last में जिसमें की Sitch जब Blaster से पूछता है कि वो जो crisis predict की थी अरे वही जो इस बुडिया ने predict की थी God level threat की वो शायद cause में गारों के साथ end हो चुकिया है तो इस पे Blast simply no बोल देता है In fact वो तो ये तक बोल देता है कि असली खत्रा तो अब शुरू होगा चोकि काफी बड़ा खत्रा होगा गारों के comparison में अब हो सकता है ये Empty World की ही बात हो रही हो और ये भी हो सकता है ये Empty World के बात जो खत्रा आने वाला है उसकी बात हो रही हो लेकिन still काफी ज्यादा chances है कि यहाँ पर Empty World की ही बात हो रही है और क्योंकि Blast ने खुदी confirm कर दिया यहाँ पर या और क्या ही बात करी जाए इस topic पर and that's it यहीता आज की इस वीडियो में Empty World और गारों के comparison में तुमको कौन ज्यादा strong लगता है let me know in comments बाकी मैं अपनी बात करूं तो यार मुझे तो समझा ही नहीं आ रहा है क्योंकि इन दोनों ही cases में last points जो हैं दोनों के ही काफी ज्यादा strong है लेकिन स्टिल Empty World के case में ज्यादा strong लगरा के गया Blast ने खुद ये बोल दिया कि गारों से भी ज्यादा बड़ा खत्रा आने वाला है और वही खत्रा हमें शो भी करा जाता है Dimensional Slash के तुरू सो या Empty World के काफी ज्यादा powerful होने के chances भढ़ जाते हैं इसी point की वैसे बाकि वीडियो अच्छी लगिए तो like जरू करना सारी social media links description में उनको follow जरू कर लेना चैनल को subscribe करके रख लेना ऐसी वीडियोस की जिए मिलते हैं अगली वीडियो में आपो